हेलो फ्रेंड, मैं दीपक उपाध्याय स्वागत करता हूं आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल पे जिसका नाम है टेक्निकल एनालिसिस ऑफ स्टॉक। तो फ्रेंड आज हम यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं TCS share का टेक्निकल एनालिसिस। तो फ्रेंड यहाँ पे आप देख सकते हैं TCS के स्टॉक में एक ब्रेकआउट हुआ और ये ब्रेकआउट होने के बाद स्टॉक में कहाँ तक तेजी हो सकती है इस पर हम करने वाले हैं चर्चा। तो फ्रेंड यहाँ पर आप देखिएगा, आपके सामने यहाँ पर जो चार्ट प्रेजेंट किया गया है यह वीकली कैंडलस्टिक पैटर्न चार्ट। यहाँ पर एक कैंडल एक वीक को रिप्रेजेंट करते हुए आपको शो कर रही है। अब आप यहाँ पर देखेंगे स्टॉक में सबसे पहले हमने नीचे की तरफ तीन हजार रुपए के लेवल से स्टॉक को ऊपर की तरफ चलते हुए देखा और कहां तक की तेजी हमें दिखाई दी तो हम यहां पर देख सकते हैं लगभग लगभग चौंतीस सौ रुपए तक स्टॉक में हमें यहां पर तेजी देखने को मिलती है। फिर से गिरावट करते हुए स्टॉक तीन हजार रुपए के लेवल पे हमें दिखाई देता है। ये देखिएगा तीन हजार पे फिर से सपोर्ट जनरेट करने के बाद स्टॉक में आती है तेजी और ये तेजी स्टॉक को ऊपर लेकर के जाती है। कहां तक की तेजी हमें दिखाई दी तो फ्रेंड यहां से आप देखेंगे स्टॉक आपको फिर से ऊपर की तरफ जाता हुआ दिखाई दिया चौंतीस सौ तक, एक बार फिर गिरावट होती है। यहां पर आप देखेंगे बत्तीस सौ रुपए तक गिरने के बाद अब एक बड़ी तेजी आती है, स्टॉक लगभग लगभग आठ सौ पॉइंट ऊपर चार हजार रुपए के लेवल को टच करता हुआ हमें दिखाई देता है और यहां से फिर गिरावट होती है। ये देखिएगा, और इस गिरावट के साथ ही हम देखते हैं एक बार फिर स्टॉक ऊपर की तरफ लगभग लगभग चार हजार रुपए के लेवल पर जाता है और फिर से गिरावट होती है। ये देखिएगा यहाँ पर अगर ध्यान से देखा जाए तो चौंतीस सौ रुपए का जो लेवल है वो स्ट्रॉन्ग सपोर्ट बनता हुआ हमें दिखाई दिया है। कहाँ पर, ये देखिएगा एक बार यहाँ सपोर्ट दिखाई दिया, एक बार आपको यहाँ भी सपोर्ट दिखाई दिया, फिर से तेजी हुई और यहाँ पर आप देखेंगे अड़तीस सौ तैंतीस रुपए के आसपास जाने के बाद स्टॉक में गिरावट होती है और ये गिरावट फिर से अपने पुराने स्तर पर आ जाता है। कहाँ पर, तीन हजार रुपए के लेवल पे। ये देखिएगा फिर से स्टॉक में आपको हल्की तेजी दिखाई दी और यहाँ पर हमने देखा फिर से गिरता हुआ तीन हजार रुपए तक स्टॉक हमें देखने को मिलता है। यहाँ पर हमें फिर से स्टॉक लगभग लगभग चौंतीस सौ पे जाता हुआ दिखाई दिया, फिर से तीन हजार। इसी तरह स्टॉक यहाँ पर एक रेंज बाउंड कर लेता है। इस रेंज को अगर ध्यान से ऑब्जर्व करें तो तीन हजार रुपए से लेकर के लगभग लगभग पैंतीस सौ सत्तर रुपए की रेंज में स्टॉक यहाँ पर आपको चलता हुआ दिखाई देता है। ये देखिएगा फिर से स्टॉक आपको ऊपर की तरफ जाता हुआ दिखाई दिया और यहाँ पर आप देखिए, ये देखिएगा और ये वाला लेवल भी देखिए और यहाँ पर देखिए। अब यहाँ पर जाने के बाद स्टॉक ने कंसोलिडेट किया, कंसोलिडेशन के साथ ही स्टॉक ब्रेकआउट करता है और ये ब्रेकआउट स्टॉक को ऊपर की तरफ लेकर के जाता है और लगभग लगभग स्टॉक कहाँ तक जा सकता है, अड़तीस सौ तैंतीस रुपए तक, क्योंकि यहाँ पर जो ब्रेकआउट हुआ है इसके पहले अगर आप देखेंगे, ये देखिएगा यहाँ पर हमें रेजिस्टेंस देखने को मिला था। कम से कम अगर तेजी की बात करें तो अड़तीस सौ तैंतीस रुपए तक की आपको यहाँ पर तेजी देखने को मिल सकती है इस ब्रेकआउट के बाद। यदि आपने पैंतीस सौ सत्तर के ब्रेकआउट पे बाइंग किया है तो आपका जो टारगेट है वो क्या रहने वाला है, तो फिर यहाँ पर अड़तीस सौ तीस रुपए के आसपास आपका यहाँ पर टारगेट रहने वाला है। बात करेंगे स्टॉप लॉस की, तो फ्रेंड यदि आपने पैंतीस सौ सत्तर के आसपास बाइंग किया है तो नीचे की तरफ छोटा स्टॉप लॉस सजेस्ट करूंगा पैंतीस सौ पचास रुपए का, मात्र बीस पॉइंट का स्टॉप लॉस रखना है। और यदि आपने वहां पर बाइंग नहीं किया है और अभी बाइंग का सोच रहे हैं तो छत्तीस सौ तिरपन के आसपास यदि आप बाइंग करेंगे तो आपका स्टॉप लॉस यहाँ पर बड़ा रहेगा। कितना रहेगा स्टॉप लॉस, आपका स्टॉप लॉस सेम है पैंतीस सौ पचास आपको रखना होगा और टारगेट आपको यहाँ पर अड़तीस सौ तक का मिनिमम देखने को मिलेगा, क्योंकि यहाँ पर जो ब्रेकआउट हुआ है यदि वो सस्टेन करेगा तो कम से कम अपने पुराने रेजिस्टेंस की तरफ आपको जाता हुआ दिखाई देगा, जो कहाँ निकल करके आ रहा है अड़तीस सौ तैंतीस रुपए पे। तो फ्रेंड ये था हमारा टेक्निकल व्यू TCS share को लेकर के। इसी तरह के और भी वीडियो पाने के लिए चैनल को अभी लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूले। Thank you so much for watching this video.